दलितों को मंदिर में जाने से रोकने पर हुआ बवाल अब जेल पहुँचा ब्रह्मन पुजारी मंदिर के चबूत्रे पर खड़ा होकर दलितों को मंदिर में घुसने से रोकने और उन्हें जातीवादी गालिया देने वाला ये ब्रहमन पुजारी अब जेल की हवा खा रहा है जी हाँ इस जातीवादी पुजारी को गिरफतार कर लिया गया है इस घटिया मान सकता वाले पुजारी का ठिकाना अब मंदिर नहीं बलकी जेल है राज़स्तान के जालो और जिले के नीलकंट गाउं में दलित दूले को मंदिर में घुसने से रोकने और जातीवादी गालिया देने के आरोपी पुजारी को गिरफतार कर लिया गया है एसियानेट न्यूस की खबर के मताबिक आरोपी पुजारी को जालोर पुलिस ने S.C.S.T.A. की धाराओं में गिरफतार कर जेल भेज दिया है पीडित परिवार ने आरोपी पुजारी के खिलाफ मामला दर्स करवाया था जिसके बाद पुलिस ने उसे गिरफतार कर लिया दरसल 21 अप्रेल को आहोर के साडन गाउं से दूले कुकाराम की बारात डीलकट गाउं आई थी गुरवार को फिरो के बाद शुकरवार को विदाई होनी थी लेकिन इससे पहले वो मंदिर में धोक लगाने और नारियल चड़ाने पहुंच गए दुलन की मोसी के लड़के ताताराम मेगवाल ने बताया कि हम लोग मंदिर में नारियल चड़ा रहे थे इसी दोरान पुजारी वेला भारती ने उन्हें अंदर आने को लेकर टोक दिया इसके बाद वे कहने लगे कि मंदिर में नारियल चड़ाने की जगह नहीं है और तुमारे लिए बाहर जगह बनाई गई है इसी बात को लेकर विवात बढ़ गया शनिवार को ताराराम S.P. के पांस पोँचा और शिकायत की को ड़ी बाद शनिवार करें ने पुजा करूं के कि पटा सद़ा हूता वह बढ़ाते हमें तो में में बाद शनिवा शनिवार करें लप कर आए रहां यह बहां है और जिए यह जगह प्रशतर बाद जो हम आमेरा बाद जिए मोट यह अरू ब्राबर आब अ इसके बाद भादरा जून थाने में पुजारी वेला भारती के खिलाफ SCST Act की तयत मामला दर्स किया गया सोशल मीडिया पर भी इसका वीडियो वाइरल हो गया था जन्म के अधार पर भेदभाव करने वाले ऐसे घटिया जाती वादियो का असली ठिकाना जेल ही होना चाहिए लेकिन एक सवाल उन दलितों से भी है जो खुद को हिंदू समझ कर मंदिरों में मत्था टेकने जाते हैं और इस तरह से जलील होकर लोटते हैं सवाल है कि आखिर ये जलालत कब तक सेते रहेंगे आखिर ऐसी जगे क्यों जाना जहां आपका सम्मान नहीं बलकि अपमान होता है आपका इस बारे में क्या कहना है कमेंट में जरूर लिखें और हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें Bureau Report, The Newsweek